एक शहर में रामदास नाम का एक आदमी अपनी पत्नी गीता और बेटे बबलू के साथ रहता था। रामदास बाजार में फलों का ठेला लगाया करता था। वो लोग बहुत गरीब थे। कभी कभी उनके घर पेट भर खाने को भी नहीं हो पाता था और उनका जीवन ऐसे ही चल रहा था।
गीता, कुछ खाने को हो तो दे दो, ठेला लेकर निकलना है।
अरे, सिर्फ एक रोटी बची है और वो बबलू के लिए रखी है।
बबलू को दे दो, मैं ऐसे ही चला जाऊंगा, कोई बात नहीं।
तुम पूरे दिन भूखे रहोगे, ऐसे कब तक चलेगा ये सब?
ये समय भी गुजर जाएगा गीता, भगवान पर भरोसा रखो, सब ठीक होगा। पापा, आप मेरी रोटी ले लो, मुझे भूख नहीं है। नहीं बेटे, तुम खाओ, मैं जल्दी लौट आऊंगा।
रामदास अपने ठेले के साथ काम पर निकल गया, लेकिन उसके मन में चिंता का बोझ था।
हे भगवान, मैं कैसा आदमी हूँ जो अपने परिवार का पेट तक ढंग से नहीं भर पा रहा हूँ। मेरी मदद कर भगवान।
रामदास के दिन ऐसे ही गरीबी में कट रहे थे। फिर एक दिन उसके पड़ोस में गौरव नाम का एक अमीर आदमी अपने परिवार के साथ रहने आया। उसकी पत्नी का नाम रिया था और बेटा सनी था, जो कि शहर के सबसे अच्छे स्कूल में पढ़ता था।
हेलो, हम आपके नए पड़ोसी हैं। मैं गौरव और ये मेरी पत्नी रिया और बेटा सनी है। नमस्ते, मैं रामदास, ये मेरी पत्नी गीता और बेटा बबलू है।
यहाँ आकर अच्छा लगा। आपको किसी चीज की जरूरत हो तो बताइएगा। जी धन्यवाद। पर आप यहाँ नए हैं, आपको कुछ पूछना हो तो बेझिझक पूछ लीजिएगा।
हेलो, तुम्हारा नाम क्या है? बबलू। और तुम्हारा? My name is Sunny. Ramdas ji, आप क्या काम करते हैं? मैं फल बेचता हूँ, बाजार में ठेला लगाता हूँ। अच्छा, ये तो बहुत मेहनत का काम है।
अगर आप कभी हमारे घर आना चाहें तो बेझिझक आ जाइएगा।
जी ज़रूर।
अगले दिन तेज धूप थी, सूरज आग उगल रहा था। रामदास अपने ठेले को लेकर बाहर निकलने की तैयारी कर रहा था।
अरे बाप रे, इतनी तेज धूप।
उसने अपने सर पर एक पुराना अंगोछा बांधा और वो ठेला खींचते हुए बाजार की ओर चल पड़ा। वहीं दूसरी तरफ गौरव अपनी एसी कार में ऑफिस जाने के लिए निकला। जैसे वो शहर की सड़कों पर आगे बढ़ा, उसने सोचा कि रास्ते में कुछ ताजे फल खरीद ले। गौरव ने कार एक फल वाले के ठेले के पास रोकी और बिना कार से उतरे ही आवाज लगाई,
अरे भैया, जरा फल दे देना। हाँ जी बताइए, क्या दे दूं? अरे रामदास, तुम यहाँ? हाँ, मैं तो यहीं फल बेचता हूँ। धूप में इतनी मेहनत करते हो, तुम लोग तो सच में हिम्मत वाले हो। जी बस करना पड़ता है। आपको कौन कौन से फल चाहिए? कुछ अच्छे आम और केले दे दो, और हाँ अंगूर भी। जी अभी देता हूँ।
गौरव ने फल दिए, पैसे दिए और एक बार फिर रामदास की तरफ देखा। दोनों के जीवन में जो अंतर था वो एक छोटी सी बातचीत में ही साफ झलक गया। रामदास ठेला लेकर आगे बढ़ गया और गौरव अपनी एसी कार में आराम से ऑफिस के लिए रवाना हो गया।
मैं तो चाह कर भी इतनी तेज धूप में नहीं निकल सकता। रामदास तो कमाल है।
इधर घर पर बबलू तेज धूप के बावजूद बाहर खेल रहा था। वो खेलते खेलते गौरव के घर के सामने जा पहुंचा। वहां उसने देखा कि सनी अपने घर के आंगन में खड़ा है।
अरे सनी, आओ कोई अच्छा गेम खेलते हैं, आ जाओ। मुझे मम्मी ने बाहर जाने से मना किया है, धूप बहुत तेज है।
हाँ बेटा, धूप में खेलने से स्किन जल जाती है, बीमार पड़ जाते हो, इसीलिए अंदर ही खेलो।
हम तो रोज खेलते हैं धूप में, हमें तो कुछ नहीं होता। मम्मी मुझे भी खेलने दो ना, मैं अंदर रहकर बोर हो रहा हूँ।
अच्छा ठीक है, लेकिन पहले सनस्क्रीन लगाओ और टोपी पहन लो।
ठीक है मम्मी, बस जल्दी से लगा दो।
सनी ने सनस्क्रीन लगाई, टोपी पहनी और बाहर खेलने चला गया। दोनों बच्चे गर्मी की परवाह किए बिना खेल में मस्त हो गए। बबलू के लिए ये रोज की बात थी, लेकिन सनी के लिए ये एक नया अनुभव था। शाम को जब काम खत्म हुआ और दिन की गर्मी थोड़ी कम हो गई तो दोनों परिवार अपने अपने घर के बाहर खड़े ताजी हवा खा रहे थे।
रामदास भाई, आप लोग हमारे घर क्यों नहीं आते? चलिए आज की शाम हमारे साथ बिताइए।
हाँ गीता जी, आप भी आइए, बच्चे भी खेलेंगे और हम सब साथ में चाय पियेंगे, मजा आएगा।
नहीं गौरव जी, हम कहाँ आपके घर के लायक हैं। हमारा स्टैंडर्ड आपके जैसे लोगों के साथ मेल नहीं खाता।
जी हम नहीं आ पाएंगे, आप हमें माफ कर दीजिए, हम ठहरे गरीब लोग, कहीं कोई गलती हो गई तो।
अरे इसमें क्या बड़ी बात है, हम सब एक ही मोहल्ले में रहते हैं, ऐसे कैसे चल सकता है? गौरव जी, हम गरीब लोग हैं, हमें नहीं पता कि बड़े घरों के क्या कायदे होते हैं। ना आप बुलाइए ना हम आएंगे, और आप भी हमारे घर मत आइएगा। हमारे घर का हाल देखकर आपको अच्छा नहीं लगेगा, शायद आपको बैठने का भी मन ना करे।
ऐसा मत कहिए, हम लोग भी इंसान हैं, आपसे अलग नहीं। आपने तो अपने आप ही सब सोच लिया है।
भगवान के लिए आप हमारी बात समझिए, हमें अपना फर्क पता है और हम उसमें ही खुश हैं।
गौरव और रिया ने एक बार फिर कोशिश की, लेकिन रामदास अपनी बात पर अड़ा रहा। अंत में दोनों परिवार अपने अपने रास्ते चले गए। फिर एक दिन काले बादल आसमान में उमड़ते हुए दिखाई दिए। गौरव और उसका परिवार उन्हें देखकर बेहद खुश हो गए। वाह, कितने प्यारे काले बादल हैं, लगता है आज अच्छी बारिश होगी।
हाँ मम्मी, चलो बारिश में नहाने चलेंगे और बाद में गर्मा गर्म पकोड़े खाएंगे। हाँ, और अगर बारिश हुई तो लॉन्ग ड्राइव भी करेंगे।
दूसरी तरफ रामदास का परिवार बादलों को देखकर चिंतित हो गया।
अरे गीता, ये बादल तो बहुत काले हैं, अगर बारिश हुई तो ठेला नहीं लगा पाऊंगा, आज का दिन खाली जाएगा।
हाँ, और अगर छत भी टपकने लगी तो क्या होगा? भगवान से प्रार्थना करो कि बारिश ना हो।
पिताजी, मैं नाव बनाऊंगा और पानी में चलाऊंगा। हाँ बबलू, चला लेना, लेकिन घर का भी ख्याल रखना, क्योंकि हमारे लिए बारिश का मौसम कठिनाइयां लेकर आता है।
कुछ ही देर बाद बारिश शुरू हो गई। गौरव और उसके परिवार के लिए खुशी का पल था। सनी, चलो जल्दी बाहर, बारिश में नहाएंगे।
हाँ मम्मी, और फिर पापा से कहेंगे कि हमें लॉन्ग ड्राइव पर ले चलें। हाँ, मैं कार तैयार करता हूँ, तुम लोग तब तक नहा लो।
उधर रामदास और उसके परिवार की चिंताएं बढ़ गई। बारिश के तेज होते ही उनकी छत से पानी टपकने लगा।
अरे गीता, जल्दी से वो तिरपाल ले आओ, छत से पानी टपक रहा है।
हाँ, मैं लाती हूँ, लेकिन तिरपाल भी फटा हुआ है, उससे भी पूरी तरह से बचाव नहीं हो पाएगा।
मम्मी, घर के अंदर पानी भरने लगा है, जल्दी से फालतू बर्तन निकालो ताकि पानी इकट्ठा कर सके, नहीं तो सब भीग जाएगा।
इतनी मेहनत से जमा की हुई चीजें अगर पानी में खराब हो गई तो क्या करेंगे?
कुछ नहीं गीता, ये हमारी जिंदगी है, हमें हर मुश्किल का सामना करना पड़ता है, यही हमारी किस्मत है।
इस बीच गौरव और उसका परिवार बारिश का पूरा मजा ले रहे थे।
वे लॉन्ग ड्राइव पर जाने की तैयारी में थे। वाह, गर्मा गर्म पकौड़े और चाय का मजा ही कुछ और है इस बारिश में।
मम्मी, बारिश में ड्राइव करते हुए म्यूजिक सुनने का भी अलग ही मजा है। <laughs> बिल्कुल, चलो चलते हैं और रास्ते में तुम्हें तुम्हारी पसंदीदा आइसक्रीम भी खिलाऊंगा।
मैं तो भुट्टा खाऊंगी।
हाँ हाँ जरूर।
गौरव की कार बारिश में सड़कों पर दौड़ने लगी, जबकि रामदास का परिवार अपने घर में पानी से बचने की कोशिश कर रहा था। रामदास ने घर की छत पर तिरपाल डाल दिया था, लेकिन फिर भी पानी कहीं ना कहीं से अंदर टपक ही रहा था। कब तक ये सब झेलेंगे? हर बार बारिश हमें और हमारी जिंदगी को मुश्किल बना देती है।
पता नहीं गीता, बस भगवान से यही प्रार्थना है कि बारिश जल्दी से रुक जाए। मुझे तो कल फिर से ठेला लगाने जाना है, नहीं तो घर का खर्च कैसे चलेगा।
रामदास और उसके परिवार की ये मुश्किलें बारिश के साथ और भी गहरी होती चली गई, जबकि गौरव और उसके परिवार के लिए ये सिर्फ मौज मस्ती का समय था। बारिश के रुकने तक रामदास के घर में पानी भर गया था। वो और उसका परिवार काफी देर से पानी निकालने में लगे हुए थे। घर की छत से टपकने वाले पानी ने काफी सामान खराब कर दिया था और अब वो सब कुछ सुखाने की कोशिश कर रहे थे।
गीता, ये पानी तो खत्म ही नहीं हो रहा है, जितना निकालते हैं उतना ही और भर जाता है।
हाँ, और देखो कपड़े और बर्तन सब भीग गए। अब इन्हें धूप में सुखाना पड़ेगा। बस भगवान से प्रार्थना करो कि अब और बारिश ना हो।
पिताजी, अगर और बारिश हुई तो हमारा घर फिर से डूब जाएगा क्या? हाँ बबलू, इसलिए हम दुआ कर रहे हैं कि अब बारिश ना हो, अब हम और मुश्किल नहीं झेल पाएंगे।
वहीं दूसरी तरफ गौरव का परिवार बारिश के बाद घर के बाहर खड़ा होकर सुहाने मौसम का आनंद ले रहा था। कितना प्यारा मौसम है, बारिश के बाद की ठंडी हवा में तो मजा ही आ जाता है।
हाँ, और अगर थोड़ी और बारिश हो जाए तो और भी अच्छा लगेगा। हाँ पापा, काश और बारिश हो जाए ताकि हम फिर से बारिश में खेल सकें। हाँ सनी, बारिश के बाद का मौसम बहुत अच्छा होता है।
उन लोगों की ये बात रामदास के परिवार ने भी सुनी, जिसे सुनकर बबलू बोला,
लेकिन अंकल, अगर फिर से बारिश हुई तो हमारा तो बहुत नुकसान होगा, पहले ही हमारी हालत खराब हो चुकी है। आपको हमारी तकलीफ नजर नहीं आती क्या? हमारा घर पानी से डूब रहा है और आप लोग बारिश की कामना कर रहे हैं। माफ करिए रामदास भाई, मुझे अंदाजा नहीं था कि बारिश की वजह से आपके घर की हालत इतनी खराब हो जाए।
रामदास ने बिना कुछ कहे गौरव की ओर गहरी नजरों से देखा और फिर अपने परिवार के साथ घर के अंदर चला गया। गौरव के चेहरे पर पछतावे की छाया साफ नजर आ रही थी। क्या हमने कुछ गलत कहा?
शायद हमने उनके दर्द को समझा नहीं, हमें उनके हालात का अंदाजा होना चाहिए था। उनके घर में पानी भर गया है ना, इसीलिए वो उदास है। हाँ यही बात है, वो हमारे पड़ोसी है, हमें उनका दुख दर्द समझना चाहिए था।
चलो हम उनकी कोई मदद करते हैं। वो लोग अपने घर के अंदर चले गए और सोचने लगे कि कैसे रामदास की मदद की जा सकती है। पर कुछ ही देर बाद रामदास गुस्से से भरा हुआ एक हाथ में मोटा डंडा लेकर उनके घर में घुस आया। उसके चेहरे पर गुस्सा साफ झलक रहा था।
रामदास भाई, ये क्या कर रहे हो?
अरे रामदास भाई, हमसे गलती हो गई, हमें आपकी दिक्कत समझनी चाहिए थी। आप प्लीज शांत हो जाइए। रामदास का डंडा हवा में उठ चुका था और गौरव डर के मारे एक कदम पीछे हट गया। रामदास गौरव को क्यों मारने चला है, जानने के लिए हमारी इस कहानी का दूसरा पार्ट जरूर देखिए और वो पार्ट आपसे मिस ना हो उसके लिए हमारे YouTube channel KaKa TV को फौरन सब्सक्राइब कर लें।